हेलो गाइज, तो लास्ट टाइम हमने स्टार्ट किया था number series, तो उसमें मैंने आपको मिसिंग number series जो है वो पूरा मैंने आपको क्लियर किया। क्लियर, वो पूरा टॉपिक क्लियर हो गया। नाउ अब हम स्टार्ट करने वाले हैं आज wrong number series. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ईजी जाने वाला है गाइज, वीडियो को एंड तक वॉच करना। तो चलिए हम शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। सो गाइज, पहला क्वेश्चन हमारे पास है, question is 1 2 4 6 11 16 22। So guys, हमें क्या करना है इसमें, हमें देखना है कि इसमें से रॉन्ग नंबर कौन सा है। क्लियर, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में पढ़ाया था कि रॉन्ग नंबर हम कैसे निकालते हैं। सो मेथड वही है, प्रोसेस वही है। आपको क्या करना है, आपको इनमें से देखना है कि रॉन्ग नंबर कौन सा है, पहले आपको ऑर्डर देखना है उसके लिए। क्लियर, सो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, ऑर्डर देखेंगे। देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ यहाँ से 1 टू 2, सो यहाँ पे प्लस वन हो गया। क्लियर, 2 से 4 की बात करूँ तो प्लस टू हो गया, 4 से 6 तक बात करूँ तो यहाँ पे प्लस टू ही, लेकिन होना चाहिए था फिर प्लस थ्री, सो दैट यहाँ पे 7 होता। फिर अगर 7 को प्लस फोर होता तो वो जो 11 आता। सो दैट मीन 6 जो है ये कहीं से हमें रॉन्ग लगता है। ठीक है, बाकी अगर देखेंगे प्लस फाइव यहाँ पे करेक्ट है, प्लस सिक्स यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, सो 7 जो है यहाँ पे असल में तो आपके पास ऑप्शंस वहाँ पे ऐसे होंगे 4 6 11 16 22, इनमें से बताओ कौन सा इनमें से रॉन्ग नंबर है। ऑप्शंस ऐसे होंगे 5 या 4 ऑप्शंस। सो आपको 6 जो है इस ऑप्शन को आपको क्लिक करना है कि ये सही है, ये इसका आंसर है। क्लियर, सो इस तरह wrong number series का क्वेश्चन आता है। सो गाइस, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन इज, यहाँ पे आपको बस क्वेश्चंस को थोड़ा सा प्रैक्टिस करना है, बाकी आपको क्लियर हो जाएगा खुद ही। So question is 4 10 22 46 96 and we have 190। So इनमें से बताओ रॉन्ग नंबर, इसमें से इस सीरीज में रॉन्ग नंबर कौन सा है। करना क्या है, ऑर्डर देखना है बस, बहुत ईजी है यार। 4 से 10 तक देखो कितना हो गया, प्लस सिक्स, 10 से 22 प्लस ट्वेल्व। सो यहीं से हमें समझ आता है जो ऑर्डर है, इसका मतलब 6 प्लस सिक्स इज ट्वेल्व। अब हम चेक करेंगे फिर से, 46 में से 22 निकालो, दैट इज 24। सो यहाँ पे यानी कि 22 को प्लस 24 हो गया। ठीक है, सो अगर हम यहाँ से देखेंगे order, so 6 plus 6 is 12, 12 plus 12 is 24। So next क्या होगा फिर, 24 प्लस 24 दैट इज 48। सो यहाँ पे 48 होना चाहिए। अब हम इसको देखेंगे, क्या 46 को वाकई में 48 ऐड हुआ तो 96 आता है। देखो तो यहाँ पे I think it should be 94, अगर दोनों का ऐड करेंगे 94 होना चाहिए। सो फिर 48, 48 को अगर हम कैलकुलेट करेंगे this is ninety six, फिर 96 यहाँ पे ऐड होगा। सो, इसका मतलब 96 is wrong, this is the wrong number. क्यों? क्योंकि जब हम ये ऑर्डर देखते हैं यहाँ पे हमें 94 आता है। बात समझ आई? बस इस ऑर्डर को फॉलो करते जाओ, क्वेश्चंस आराम से आपको आएंगे। चार ऑप्शन होंगे, 96 उसमें से मार्क करना है, 94 वहाँ पे मार्क नहीं करना है, 96 को मार्क करना है। बात समझ आई? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सो गाइस बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब थोड़ा सा क्वेश्चन डिफरेंट लाते हैं। ऐसा क्वेश्चन जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्वेश्चन है, सीरीज हमें दी है 8, 13, 21, 32, 47, 63। देखो इस क्वेश्चन को अगर हम देखेंगे ये थोड़ा सा डिफरेंट है, मतलब ऑर्डर वही आपको फॉलो करना है, आपको ऑर्डर चेक करना है। अगर हम बात करेंगे पहले चीज़ की, देखो 8 से 13 तक हमें कैसे, देखो 8 प्लस 5 करना पड़ेगा तो 13 आएगा, 13 प्लस 7 करेंगे तो 13 प्लस 8 करेंगे तो 21 आएगा, 21 प्लस 11 करेंगे तो 32 आएगा। 32 को अगर हम देखो यहाँ पे हमें एक चीज़ पता चल रही है, देखो ऑर्डर क्या है यहाँ पे, फिर 5 और 8 के बीच में कितना गैप है, 3 का गैप है, 8 और 11 के बीच में 3 का गैप है, सो प्लस थ्री प्लस थ्री। सो सिमिलरली 11 को फिर से 3 ऐड होगा, दैट विल बी व्हाट, 14, तो यहाँ पे प्लस 14 होगा, फिर, फिर यहाँ पे क्या होगा, प्लस 17। अब हम चेक करेंगे, देखो यहाँ तक तो ठीक है सीरीज, अब हम यहाँ पे चेक करेंगे 32 और 47 के बीच में, देखो अगर 32 को 14 ऐड करेंगे, दिस इज 6, 4, 46 आता है, सो यहाँ पे 47 है लेकिन सो यहाँ पे 46 होना चाहिए, so this number is wrong number, so your option is 47, this is the wrong number, clear. So ये इस टाइप के क्वेश्चन भी आ सकते हैं। और एक क्वेश्चन की बात करेंगे। सो गाइस अभी तक जितने क्वेश्चंस की हमने बात की उसमें से आपको प्लस या माइनस देखने को मिला, यानी कि सिंपल एडिशन का क्वेश्चन था। अब क्वेश्चन मल्टीप्लिकेशन का भी आ सकता है और क्वेश्चन डिवीजन का भी आ सकता है। सो पहले मैं मल्टीप्लिकेशन का दिखाता हूँ आपको क्वेश्चन। क्वेश्चन इज, क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे सीरीज हमें दी गई है, फाइंड द रॉन्ग नंबर। क्वेश्चन है 16, 32, 33, 65, थोड़ा सा आपको लग रहा है कि डिफरेंट सीरीज है, 67, देन वी हैव 134। चलिए क्वेश्चन को ध्यान से देखना, यहाँ पे आपको क्या करना है, पहले ऑर्डर चेक करेंगे, ऑर्डर क्या है, 16 को 32 बनाओ, सो मल्टीप्लाई 2 करेंगे, 32 को 33 बनाओ तो प्लस 1 करेंगे, है ना। सो यहाँ पे इंटू 2, यहाँ पे, यहाँ पे प्लस 1, सो ये कुछ डिफरेंट सीरीज है। सो इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं एग्जाम में, क्लियर। अगर आप लास्ट पेपर्स देखोगे, जैसे क्लास 4 का पेपर देखोगे या jkssb जितने भी एग्जाम हो, हो चुके हैं जिनमें reasoning का पार्ट था, उनमें से आपको देखने को मिलेंगे ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है। सो तभी मैंने ये वाला क्वेश्चन भी आपको कराया।
अब यहाँ पे क्या होना चाहिए, देखो थर्टी थ्री को मल्टीप्लाई टू होना चाहिए फिर, क्योंकि उसी तरह से, या कभी ऐसे भी हो सकता है कि यहाँ पे इंटू टू प्लस वन, फिर इंटू थ्री प्लस टू, फिर ऐसे भी सीरीज हो सकती है। सो यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे सिक्सटी फाइव है, तो थर्टी थ्री को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करते वो सिक्सटी सिक्स आता, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे तो सिक्सटी फाइव है, इसका मतलब यहाँ पे शायद ये नंबर गलत है, लेकिन हम चेक करेंगे उसके बाद अगर ये सिक्सटी सिक्स होता फिर क्या हमें ऑर्डर में क्या रहे हैं प्लस वन, सो सिक्सटी को प्लस वन करेंगे सिक्सटी सेवन बनेगा। सो इट दिस मीन्स कि sixty five is wrong number, तो आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है। बात समझ आई? So sixty five is a wrong number and right number था सिक्सटी सिक्स। बात समझ आई? So your option would have been sixty five. यहाँ तक क्लियर समझ आ गया यहाँ तक? सो गाइज ये जो क्वेश्चन मैंने आपको दिखाया, अब मैं एक क्वेश्चन आपके लिए रखता हूँ, कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर बताना। क्वेश्चन इज, इसमें से आपको रॉन्ग नंबर देखना है। क्वेश्चन इज 200, 100, 50, 30, 12.5। सो इसमें से मुझे बताना रॉन्ग नंबर कौन सा है। कमेंट सेक्शन में आपके लिए होमवर्क है, मुझे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना, ठीक है। सो गाइज आज के लिए इतना ही। मुझे आई होप ये पूरा सेशन आपको समझ आया होगा। और।